सो गाइज़ फाइनली हमारे गेम के अंदर Petrol pump को एक्टिवेट करने का चीट कोड आ चुका है एंड आप देख सकते हो कि मैं Petrol pump को एक्टिवेट कर लिया है एंड इसी के साथ आपको जेसीबी से मिट्टी खोदने का चीट कोड भी मिल चुका है। अब आप जेसीबी से मिट्टी भी खोद पाएंगे एंड इसी के साथ आपको ये वाला न्यू एलिफेंट देखने को मिला है एंड इसी के साथ आपको ये वाला न्यू रोबोट ड्रोन मिला है। तो इसका चीट कोड क्या है वो भी आज मैं आपको बताने वाला हूँ। इसी के साथ आरजीएस टूल के अंदर आपको काफी सारे नए चीट कोड देखने को मिले हैं। तो आज मैं आपको आरजीएस टूल के जितने भी चीट कोड हैं सारे बताने वाला हूँ। इसी के साथ बहुत सारे ऐसे नए व्हीकल्स आ चुके हैं जिनकी आप लोगों ने डिमांड की थी, तो उनकी चीट कोड भी आज आपको पता लगने वाले हैं। सो वीडियो को बिना स्किप किए कंप्लीट देखना। चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, सबसे पहले आपको अपने सेल फोन को निकाल लेना है एंड इसके अंदर आरजीएस टूल को ओपन कर लेना है। जब आप आरजीएस टूल को ओपन करके इसके अंदर है ना एच वन डायल करोगे तो आपको ये वाला हाउस देखने को मिलेगा। एंड इसके अलावा भी बहुत सारे नए हाउस भी आ चुके हैं, जैसे आप एच टू एच थ्री इस तरीके से डायल करोगे टेन तक तो आपको दस ऐसे हाउस देखने को मिल जाएंगे। तो आप आरजीएस टूल के अंदर इस तरीके से H one H two dial करके अलग अलग हाउस को ले सकते हो। एंड इसके बाद फिर से आपको आरजीएस टूल को ओपन करना है। उसके बाद है ना आपको बी वन डायल करना है। जब आप ये डायल करोगे तो आपको ये वाली बिल्डिंग देखने को मिल जाएगी। एंड इसके अलावा आपको ना बारह बिल्डिंग्स और भी देखने को मिली है। तो उनका चीट कोड क्या है, उनको लेने के लिए आपको क्या करना है, जैसे B one B two B three इस तरीके से बारह तक डायल करना है, आपको अलग अलग बिल्डिंग्स देखने को मिलेंगी। तो अब आपको हाउस एंड बिल्डिंग्स का चीट कोड तो पता चली गया है। एंड इसके अलावा अब नेक्स्ट चीट कोड की हम बात करते हैं। आपको डब्लू वन डायल करना है। जब आप ये डायल करोगे तो आपको ये वाली दीवार देखने को मिलेगी। एंड इसके बाद डब्लू टू डायल करना है। जब आप ये डायल करोगे तो आपको दूसरी वाली दीवार देखने को मिल जाएगी। एंड इसी तरीके से डब्लू थ्री डायल करोगे तो आपको ये वाली जाली वाली दीवार देखने को मिल जाएगी। मतलब हमारे indian bike driving 3d के अंदर तीन तरीके की दीवार आ चुकी है। अब मतलब अपनी सिटी भी आप है ना डेवलप कर सकती हो। एंड इसके बाद है ना आपको पी वन डायल करना है। जब आप ये डायल करोगे तो आपको ये वाला लाइट वाला पोल देखने को मिलेगा। एंड इसी तरीके से आप पी तेरह तक अलग अलग नंबर डायल करोगे ना तो आपको यहाँ पे अलग अलग चीजें देखने को मिलेंगी। मतलब आप अपना खुद का एक गार्डन भी बना सकते हो। बहुत सारी ऐसी चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं। एंड इसके अलावा है ना आपको यहाँ पे टी वन डायल कर देना है। फिर जब आप टी वन डायल करोगे तो आपको ये वाला ट्री देखने को मिल जाएगा। एंड इसी तरीके से है ना हमारे indian bike driving 3d के अंदर छह ट्री हो रहे हैं, तो आपको उनको लेने के लिए यहाँ पे क्या डायल करना है, T one T two T three T four T five T six, तो आपको अलग अलग ट्री देखने को मिल जाएंगे। एंड इसके बाद आपको फिर से सेलफोन को निकालना है। एंड इसके अंदर आरजीएस टूल के अंदर है ना आपको क्या डायल करना है, यहाँ पे आपको डायल करना है यहाँ पे आर वन।
जब आप ये डायल करोगे तो आपको ये वाला रैंप देखने को मिलेगा। एंड इसके अलावा है ना आपको फिर से सेलफोन के अंदर सी वन डायल करना है। जब आप ये डायल करोगे तो आपको ये वाला कंटेनर देखने को मिलेगा। इसी तरीके के पांच कंटेनर हो रहे हैं तो आपको सी फाइव तक डायल कर देना, पांचों कंटेनर आ जाएंगे, यानी कि सी वन सी टू इस तरीके से। तो यहाँ पे ये थे आपके आरजी टूल के आल चीट कोड। अब देखो यहाँ पे ना आप इनको अलग अलग जगह पे उठाकर भी ले जा सकते हो, आपको पता है इनके पास जाना है और वहाँ पे उठाने का सिस्टम आएगा इस तरीके से। तो इस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह पे भी आप इसको रख सकते हो इसी तरीके से। एंड यहाँ पे अब बात की जाएगी, मान लो आपको किसी चीज को रिमूव करना है तो उसको कैसे हम रिमूव करेंगे। तो इसके लिए आपको फिर से आरजीएस टूल को ओपन करना है एंड इसके अंदर आपको मोड ऑन लिखना है। जब आप ये डायल करोगे उसके बाद आपको पिस्टल निकालनी है, तो आपको गन वाले ऑप्शन से सिर्फ पिस्टल को लेना है। उसके बाद किसी भी आप यहाँ पे जो भी स्पॉन करा है उस पर गोली चलाओगे तो वो चीज रिमूव हो जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे मैं इजिली तरीके से इनको रिमूव कर पा रहा हूँ। सो इस तरीके से आप किसी भी चीज को यहाँ पे रिमूव कर सकते हो मोड ऑन लिख के। एंड अगर आपको कोई और दिक्कत आ रही हो आरजीएस टूल से संबंधित तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। एंड इसके अलावा जो मैंने आपको शुरू में चीट कोड बताए थे वो अभी आए नहीं है, उन पर अभी वर्क चल रहा है। एंड इसी के साथ अगर आप किसी और व्हीकल्स को ऐड करवाना चाहते हैं तो उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर देना। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।